लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राजनीतिक दलों ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। एक तरफ जहां बीजेपी यूपी में पार्टी संगठन को और मजबूत करने में जुटी है, तो वहीं दूसरी तरफ विरोधी दलों की पटना में एक महाबैठक हुई थी, जिसमें आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर रणनीति तैयार की गई। इस बैठक में सपा, कांग्रेस समेत कई बड़ी राजनीतिक दल एक साथ एक मंच पर आए और बीजेपी को हराने का एक रोड मैप तैयार किया। इस बीच बसपा सुप्रीमो मायावती एक अलग रणनीति के साथ नजर आ रही हैं। बसपा ने यूपी में एकला चलो की रणनीति का ऐलान किया है। ऐसे में पिछले कुछ दिनों से मायावती बीजेपी और तमाम विपक्षी दलों पर बेहद आक्रामक नजर आ रही हैं, चाहे वो बीजेपी शासित राज्यों की नीतियां हों या फिर बिहार के मुख्यमंत्री nitishkumar द्वारा बुलाई गई विपक्ष की महाबैठक हो। राजनीतिक जानकार मायावती के इस रुख को 2024 से पहले बसपा की बदली हुई रणनीति मानकर चल रहे हैं। दरअसल बसपा पर अक्सर यह आरोप लगता है कि वो चुनावों में बीजेपी की बी पार्टी बनकर काम करती है। 2022 के विधानसभा चुनाव हो या फिर निकाय चुनाव, बसपा की रणनीति से सपा को नुकसान हुआ है और बीजेपी को फायदा। यही वजह है कि बसपा बीजेपी पर भी हमला करने से पीछे नहीं हट रही है, ताकि वो खुद को बीजेपी की बी पार्टी होने के आरोपों से दूर कर सके और पार्टी को जमीनी स्तर पर मजबूत बना सके। बसपा सुप्रीमो बीजेपी शासित राज्यों की नीतियों पर भी खुलकर बोल रहे हैं ताकि वो मुस्लिमों की सहानुभूति ले सके। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या मायावती की ये एकला चलो रणनीति काम आती है या नहीं।